Jai Hind students, I am Ritu, your EVS teacher from MVM Public School. Now I am going to start today's class. So be ready students. Unit 4 My Neighborhood मेरा पड़ोस। In Unit 4 the lesson 15 Services in the Neighborhood पड़ोस में सेवाएँ। सो स्टूडेंट्स Lesson 15 में हम सब अपने पड़ोस में जो भी सेवाएँ दी जाती हैं उसके बारे में सीखेंगे, जानेंगे। Okay, some places in our neighbourhood are very useful. कुछ प्लेसेस जो कि हमारे पड़ोस में होती हैं वे हमारे लिए बहुत यूज़फुल होती हैं। They provide us with many important services. वे हमें बहुत इंपॉर्टेंट सेवाएँ देती हैं। Let us read about some of them. इनमें से कुछ के बारे में हम जानेंगे, पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, आपके घर के आसपास बहुत सारे चीज़ होते होंगे ना, जैसे कि post office, market, bank, hospital, fire station, police station. But इसमें इसके यूज़ क्या क्या है, इसका हमें क्या है, सेवा मिलता है, क्या सर्विसेज है, इसके बारे में हमें सही चीज़ें नहीं पता होंगी। तो इस चैप्टर के थ्रू हम यही सब जानने की कोशिश करेंगे। तो फर्स्ट हमारा क्या है, पोस्ट ऑफिस मीन्स डाकघर। तो आइए हम जानते हैं कि पोस्ट ऑफिस किस यूज़ के लिए होता है, हम यहाँ पे क्या करने जाते हैं, ठीक है। फर्स्टली पोस्ट ऑफिस यानी कि डाकघर। We can buy stamps, post cards and envelopes from the post office. हम पोस्ट ऑफिस से डाक टिकट, पोस्ट कार्ड और लिफाफे खरीद सकते हैं। We can send telegrams and money orders from the post office. हम टेलीग्राम्स यानी कि तार और मनी ऑर्डर को पोस्ट ऑफिस के द्वारा भेज सकते हैं। We post letters in the letter box. हम सब लेटर बॉक्स में पत्र को यानी कि लेटर को पोस्ट कर सकते हैं। The postman takes these letters to the post office. और पोस्टमैन यानी कि डाकिया पोस्ट ऑफिस से ही लेटर्स को लाता है। तो यानी कि पोस्ट ऑफिस का यूज आप सब समझ गए होंगे कि यहाँ पे हम क्यों जाते हैं। अगर हमें किसी को कोई लेटर सेंड करना है, कोई पत्र लिखना है, तो हम पोस्ट ऑफिस के थ्रू ही वह लेटर दूसरों को भेज सकते हैं। ओके, नेक्स्ट सर्विस है मार्केट यानी कि बाजार। आप सभी मार्केट जाते होंगे ना, तो आइए हम जानते हैं कि मार्केट का हमारे लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है। We can buy things of daily need from the market. हम मार्केट से ही अपने प्रतिदिन की ज़रूरतों को खरीद सकते हैं। They are, there are many shops in the market. Market में बहुत सारे शॉप्स होते हैं, होते हैं ना, आप सभी देखे होंगे।
Markets may be big or small. Markets छोटे भी हो सकते हैं और बड़े भी हो सकते हैं। We get fruits and vegetables, medicines, pencils, pen, clothes and so on from the market. हम सब मार्केट से ही फल, सब्जियां, दवाइयाँ, पेंसिल, पेन, कपड़े और बहुत सारी चीज़ें पाते हैं, प्राप्त करते हैं, यानी कि खरीद सकते हैं। तो आप पोस्ट ऑफिस, मार्केट का यूज़ तो समझ गए होंगे ना, किस लिए होता है, और ये सब क्या है, हमारे पड़ोस के ही पड़ोस की ही सेवाएं हैं ना, पड़ोस में ही रहते हैं, ज़्यादा दूर तो जाना नहीं पड़ता है आपको। नेक्स्ट सर्विस है बैंक। बैंक का क्या यूज़ है, बैंक की क्या इंपॉर्टेंस है, आइए हम सब जानते हैं। We can keep money and jewellery safe in the bank. हम सब अपने पैसों को और ज्वेलरी को बैंक में सुरक्षित रख सकते हैं। We can take them out whenever we need them. जब हमें इनकी ज़रूरत होती है तो हम इसे, इनमें से यानी कि बैंक से अपने पैसे को निकाल सकते हैं। These days many banks have automated teller machine, that is ATMs. इन दिनों हर बैंक, मतलब बहुत सारे बैंक के पास क्या है, एटीएम होते हैं। We can take out money from them any time. और इन एटीएम के थ्रू किसी भी समय, किसी भी टाइम हम अपने पैसों को निकाल सकते हैं। अगर आपको कोई भी ज़रूरत है, कोई भी सामान लेना है और आप पैसा, पैसे ले जाना भूल गए हो घर से, तो अगर आपके पास एटीएम है तो आप एटीएम मशीन के थ्रू पैसे निकाल सकते हो। ठीक है, आपके घर में भी आपके मम्मी पापा के पास एटीएम होगा ना, आप पूछना आप एटीएम का यूज़ कब कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, Lesson 15 में हमने आज थ्री सर्विसेज के बारे में पढ़ा, कौन-कौन से, पोस्ट ऑफिस, मार्केट और bank. Okay, and in my next video I will proceed this lesson. Okay, thank you and have a nice day.